ये स्कैफोल्डिंग आपको जो नजर आ रहा होगा ना, इसमें क्या है, जैसे ये एक स्कैफोल्डिंग सिस्टम स्कैफोल्डिंग है, वहां पे आपको ट्यूब एंड कपलर का स्कैफोल्डिंग होगा, सेम एज अ टावर के फॉर्म में होगा।
जी जी। जी
तो वहां पे क्या है, ऐसा सेम स्कैफोल्डिंग वहां पे अवेलेबल होता है। ये 4 पोस्ट का है, कहीं पे 6 पोस्ट होगा। तो वहां पे सबसे पहले क्या है, जैसे हम लोग चेक करेंगे, हमारा जो चेकलिस्ट में सबसे पहले क्या है, फाउंडेशन है। आपको यहाँ पे सीधा क्या है, बॉटम में जाना है, यहाँ पे सोल बोर्ड पड़ा हुआ है, सोल बोर्ड है, ये चेक करना है सोल बोर्ड डैमेज है, शॉर्ट है और मिसिंग तो नहीं है। यहाँ पे जब आप चेक करेंगे ना, ये इस तरह से आपको फोकस होना चाहिए वहां पे, ऐसा अलग इसका फोल्डिंग होता है, बस आपको क्या है ये सिर्फ दिखाने के लिए। फिर यहाँ पे है ना आपको ये चेक करना, जब यहाँ पे आप ये चेक करेंगे ना, बेस लिफ्ट जो हमारा बॉटम लिफ्ट है ना, ये चेक करना, ये 6 इंच से ज्यादा तो नहीं। आपके पास मेजरमेंट टेप होगा, डाउट लगता है तो आप कर सकते हैं, ऐसा नहीं है कि नहीं कर सकते, कर सकते हैं, आपके ऊपर में डिपेंड करता है, आप डाउट के हिसाब से जाते हैं या फिर आप अपना जो खुद का एक्सपीरियंस के हिसाब से यूटिलाइज करते हैं। यहाँ पे ये चीजें है ना, सोल बोर्ड डैमेज तो नहीं है, अननेसेसरी, जैसे यहाँ पे देखिए लेडर के साथ है ना अननेसेसरी एक्सटेंड किया हुआ है। वहां पे क्या है, किसी स्कैफोल्डिंग में है ना, ये पोस्ट के नीचे, पोस्ट बीच मिडल पोस्ट है ना, उसमें सोल बोर्ड अननेसेसरी ऐसा एक्सटेंड किया हो मिडल पोस्ट में किसी जगह में।
जी।
और टावर स्कैफोल्डिंग में वहां पे post sole board unnecessary extend नहीं, वहां पे जो एक पोस्ट दो पोस्ट है ना बिल्कुल सोल बोर्ड पे सही है, यहाँ पे भी ये पोस्ट भी सही है, लेकिन ये जो पोस्ट है ना, एक पोस्ट जो है ना वो बेस प्लेट जो है सोल बोर्ड के बाहर है, वो जमीन पे सोल बोर्ड पे नहीं है। एक जो बेस प्लेट है वो सोल बोर्ड पे और दूसरा बेस प्लेट बाहर है। तो जब आप देखेंगे ना तो आपको यहाँ पे बॉटम में आप जब देखेंगे तो आपको नजर से आ जाएगा कि ये बेस प्लेट जो है सोल बोर्ड है, डैमेज है या अननेसेसरी एक्सटेंड है, या बेस प्लेट जो है सोल बोर्ड से बाहर है, या बेस लिफ्ट का हाइट 6 इंच से ज्यादा है। अगर आपके पास मेजरमेंट टेप है तो आप उससे ना एक अंदाजा लगा सकते हैं, मतलब अभी के लिए आप अंदाजा लगा के 6 इंच होगा कितना ग्राउंड से। फिर वहां पे आप जब जाएंगे फिर आपको वहां पे अंदाजा मिल जाएगा। फिर उसके बाद जब हम <clears throat> ये हमारा फाउंडेशन कंप्लीट हो जाएगा तब हम उसके बाद जाते हैं पोस्ट में। तो पोस्ट में जब जाएंगे ना तो यहाँ से लेकर के बॉटम से लेकर के टॉप तक चेक करेंगे, पोस्ट हमारा प्लम्ब है कि नहीं है, स्ट्रेट है कि नहीं है, लेवल में है कि नहीं है, स्क्वायर है कि नहीं, टावर स्कैफोल्डिंग में स्क्वायर है कि नहीं। ऊपर में क्या है, जैसे गार्डरेल लगाया अपना यहाँ पे जैसे नजर आ रहा है ना ऊपर में, मिड रेल टॉप रेल, वहां पे क्या होगा, टॉप रेल के बाद जो है ना ये जो स्टैंडर्ड है ना पोस्ट लगभग 1 या 1.5 मीटर है ना ऊपर में है, और ऊपर से बेंड है, दो ट्यूब है ना ऊपर में बेंड है जाके।
जी जी। सही।
जब ट्यूब्स बेंड है तो आपको जब ऊपर में जब गार्डरेल के ऊपर जाके नजर देखेंगे तो ट्यूब बेंड है, तो वहां पे क्या लिखेंगे, पोस्ट बेंड, सीधा वर्ड, दो वर्ड में सीधा सा सिंपल सा डाल देंगे post bend, unnecessary extend, post bend.
सही।
और ये जितने भी not plumb, ये जितने भी है ये पोस्ट में जाएंगे आपके टावर्स में, ये टावर्स की बात हो रही है। वहां पे कल हम लोग अंडरहंग का बात किए तो अंडरहंग में ट्रेपेज ट्यूब, चेक कपलर और चेक टॉप में बॉटम में चेक कपलर मिसिंग होना चाहिए, ट्रेपेज ट्यूब प्लेटफॉर्म से 2 फीट नीचे होना चाहिए, वो उसका लेंथ जो है 2 फीट होना चाहिए। ये हम लोग कल अंडरहंग में बात किए तो वो हमारा पोस्ट में आएगा। और यहाँ पे पोस्ट में क्या आएगा, हमारा जो स्टैंडर्ड है वो एक ही लिफ्ट के हाइट में ज्वाइंट तो नहीं है, अननेसेसरी एक्सटेंड हो गया, पोस्ट बैंड हो गया, प्लम नहीं है, स्क्वायर नहीं है, स्क्वायर वाला टावर में आता है, बाकी स्क्वायर में नहीं आएगा। और जॉइंट में क्या होता है, जैसे कि यहाँ पे ये जो फर्स्ट लिफ्ट है ना, ये सेकंड लिफ्ट है, इसी लिफ्ट में यहाँ पे भी जॉइंट है और इसी लिफ्ट में यहाँ पे भी जॉइंट है, तो ये joint in post joint in same lift height, तो एक ही लिफ्ट में जॉइंट नहीं होना चाहिए, दो पोस्ट एक ही लिफ्ट में जॉइंट नहीं होना चाहिए। वो डायगनली अगर ये इस वाले में से और इस वाले में जॉइंट है तो एक्सेप्टेबल है, लेकिन एडजेसेंट पोस्ट जॉइंट अलाउड नहीं है ट्यूब एंड कपलर में। सिर्फ और सिर्फ 10 पोस्ट का एक स्काफोल्डिंग है जहां पे जो पोस्ट का जो जॉइंट है ना, यहाँ पे चेक करेंगे ना और यहाँ पे चेक करेंगे, दोनों एक साथ जॉइंट है, एक ही लिफ्ट के हाइट में जॉइंट है। तो एक यहाँ पे जॉइंट है तो दूसरा जो जॉइंट है ना यहाँ पे होना चाहिए या फिर यहाँ होना चाहिए। ये अगर डायगनली है तो डायगनली मतलब जैसे प्लान ब्रेस लगाते वैसे अगर मैं है तो कोई इशू नहीं है, लेकिन एडजेसेंट जो होता है ना राइट में लेफ्ट में, आपके पोस्ट से राइट में लेफ्ट में ज्वाइंट नहीं होना चाहिए सेम लिफ्ट में।
अफजल भाई ये छः छः मीटर तक होती है ना
सेम सेम लिफ्ट में होना चाहिए या?
सेम लिफ्ट की हाइट में जो होता है ना,
ट्यूब? ट्यूब लेंथ 6 मीटर तक होती।
6 मीटर का ट्यूब लेंथ होता है, लेकिन आप 6 मीटर का ट्यूब से आप स्कैफोल्डिंग कैसे कंस्ट्रक्ट करेंगे? आप प्रॉपर एक स्ट्रेट 6 मीटर का ट्यूब्स को खड़ा नहीं करके रख सकते ना। आप स्कैफोल्डिंग, कोई भी स्कैफोल्डर को जाके पूछे 6 मीटर के ट्यूब से स्कैफोल्डिंग सीधा 6 मीटर का बना सकते हैं?
हम्म
नहीं बना सकते, क्योंकि जब ट्यूब्स को आप वर्टिकली खड़ा करेंगे ना तो 6 मीटर से ना उसमें लोड जो है ना भागेगा, वो स्कैफोल्डिंग जो है उसको मतलब सही से पकड़ नहीं सकता उसको।
हम्म हम्म,
अच्छा अफजल
तो वहां पे क्या करते हैं,
सही सही।
भाई, अगर ये तीनों जो है,
डायगनली 3 मीटर का कोई ले लेता है, एक साइड 3 मीटर का, दो जो ट्यूब्स है ना 3 मीटर का लेते हैं, दो जो ट्यूब्स होते हैं 2 मीटर का ट्यूब्स लेते हैं।
समय। सही सही।
चार पोस्ट है ना इसमें, तो इसमें क्या करेंगे, जो पहला जो पोस्ट होगा, पहला जो चार ट्यूब्स होगा ना, वो दो ट्यूब जो होगा 3 मीटर का होगा, दो ट्यूब जो होगा 2 मीटर का होगा।
हाँ, यही मेरा क्वेश्चन था।
यही प्रोसीजर जो है स्कैफोल्डिंग बनाने का तरीका है ट्यूब एंड कपलर का। चार पोस्ट में दो 3 मीटर का, दो 2 मीटर का।
सही।
जब 2 मीटर का लेंगे ना तो फर्स्ट लिफ्ट हमारा मैक्सिमम हाइट 2 मीटर पे होता है, तो वहां पे क्या है, दो ट्यूब जो है 2 मीटर पे लग जाएगा, और फिर उसके बाद में जो बाकी जो बचा हुआ जो 3 मीटर का ट्यूब है वो जॉइंट जो है अगले लिफ्ट में आ जाएगा, और एक जॉइंट जो है नीचे लिफ्ट में आ जाएगा।
हम्म,
फिर उसके बाद जब आपका ये पोस्ट मुकम्मल हो जाएगा ना, फिर आपका आता है रनर। तो रनर में क्या होता है, रनर जो होता है हमेशा नीचे होता है और बियरर हमेशा ऊपर होता है। जैसे कि ये स्कैफोल्डिंग है, ये बिल्कुल सिस्टम स्कैफोल्डिंग है, तो लेंथ और ब्रेथ सेम कप में इंस्टॉल है, लेकिन वहां पे क्या होगा, रनर जो होगा नीचे होगा और बियरर जो होगा उसके ऊपर में होगा।
ऊपर होता है।
तो जो साइड ऊपर में लगाया हुआ है उसी को आप बियरर मान करके आप पूरे स्कैफोल्डिंग में लिखेंगे कि बियरर और रनर, उसको वहां से आप एज्यूम करके चलेंगे। फिर उसके बाद आप जब बियरर में जाएंगे ना, तो बियरर में भी सेम होगा, आपका जो बियरर है रनर के ऊपर ही होगा। अगर कहीं पे भी बियरर जो है, अगर आपने नीचे को रनर माना हुआ है इस लेंथ के साइड्स को हिसाब से, बियरर कहीं पे नीचे में ऊपर में है और ऊपर में जाकर के बियरर नीचे में जाता है तो वो फॉल्ट होता है। जब रनर बियर जाएंगे तो बियरर के बाद है ना, जब बोर्ड बियरर आता है, बोर्ड बियरर नहीं ट्राजम, जैसे यहाँ पे ये लगाया हुआ ना, ये नजर आ रहा है प्लेटफॉर्म के नीचे बियरर, ये बियरर का ही फॉल्ट होता है।
जी जी।
बियरर और बोर्ड बियरर जो होता है ये दोनों इसी एक ही फॉल्ट में आता है बियरर में। तो ये जिसको हम लोग बोलते हैं बोर्ड बियरर। ऐसे जब यहाँ पे दूसरा ट्राजम लगाए तो वो क्या होगा, वो प्लेटफॉर्म से ना 4 इंच से कम होगा और बटरफ्लाई कपलर के साथ लगाया होगा।
सही।
यहाँ पे जो है ना, जो ट्राजम जो है प्लेटफॉर्म से 4 इंच कम होगा बाहर और बटरफ्लाई कपलर के साथ लगाया, तो वहां पे क्या है, plank board bearer overhang less than 4 inch and fix with butterfly.
हम्म। और
फिर जब आप इसके बाद जाएंगे ना ब्रेस, जब ब्रेस जाएंगे ना तो टावर स्कैफोल्डिंग में प्लान ब्रेस जो है ना प्लेटफॉर्म के नीचे तो लगाया हुआ है लेकिन बॉटम में नहीं लगाया हुआ है।
हम्म।
तो प्लान ब्रेस डायगनली लगाया जाता है, पोस्ट टू पोस्ट लगाया जाता है और राइट एंगल कपलर के साथ लगाया जाता है।
डायगोनल लगाया था, ठीक।
सही।
और वहां पे क्या होगा, जब आप प्लान ब्रेस देखेंगे ना तो टॉप में लगाया हुआ है लेकिन बॉटम में है ही नहीं। ओके।
हम्म।
और दूसरा क्या है, वो प्लान ब्रेस के बाद में ये जो ब्रेस लगाया हुआ है ना, ये जो ब्रेस लगाया है, इसमें ये चेक करें जो सीवल है ना, इसका जो बोल्ट बाहर के साइड्स में अंदर के साइड्स में, इसका फोल्डिंग के अंदर के साइड्स में है, यानी वो लोड्स अगेंस्ट the bolt है।
सही।
बाहर के साइड्स में लगाया हुआ है यानी वो जो है loads against the hinge flap है।
हम्म।
स्काफोल्डिंग आपके साइडों में कहीं पे भी है तो वहां पे जा करके स्काफोल्डिंग में ब्रेस सीधा और उल्टा कैसे लगता है, वहां पे जा करके आप फिजिकली 2-4 मिनट के लिए जा करके उस स्काफोल्डिंग को चेक करें कि इसमें जो ब्रेस में जो सीवर लगाया वो कैसा लगाया, क्योंकि वहां पे जो साइडों में स्काफोल्डिंग का जो ब्रेस होगा ना वो आपको बिल्कुल करेक्ट होगा, वहां पे लगाया जो ब्रेस होगा वो बिल्कुल सही तरीके से लगाया होगा, तो उसको जाके चेक करें कि उसमें जो सीवल है सीधा और उल्टा होता कैसे है। क्योंकि वहां पे क्या होगा, चारों को चारों पोस्टों में ना बिल्कुल सेम डायरेक्शन में ना सीवल लगाया होगा, तो आप लगेगा कि यार ये सही है, लेकिन वो सही नहीं होता है। कभी कभी सही भी होता है और कभी कभी सही नहीं भी होता है।
सही।
तो वहां पे प्लान ब्रेस बॉटम मिक्स है, फिर उसके बाद में brace fix with brace swivel loads against the bolt, ऐसे भी लिख सकते हैं, brace swivel fix loads against the bolt का गार्डरेल आएगा, तो कहीं पे गार्डरेल मिसिंग होगा या फिर जो उसमें सीवल लगाया होगा, या फिर जैसे लोड्स अगेंस्ट the bolt होगा, डबल जो होगा लोड्स अगेंस्ट the bolt होगा, उसका बोल्ट नीचे होगा और हिंग फ्लेम ऊपर होगा। सेम लाइक हैंगिंग, हैंगिंग में जैसा डबल होता है वैसा इसमें लगाया होगा, तो वो लोड्स अगेंस्ट the bolt है। शेल्टर का जो स्काफोल्डिंग है, शेल्टर के पास एक स्काफोल्डिंग है 6 पोस्ट का, उसमें जो गार्डरेल है लोड्स अगेंस्ट the bolt है। ओके, तो यहाँ से एक एक्सपीरियंस अलग आता है, क्योंकि <clears throat> कुछ चीजें ऐसा है, आपको मैं सीवल बता दूंगा लोड्स अगेंस्ट the bolt होना चाहिए, ऐसा होना चाहिए, लेकिन जब तक आप है ना फिजिकली साइट पे नहीं देखेंगे ना, आपको समझ में नहीं आएगा कि ये सीधा है या उल्टा है। आप वहां पे जब जाएंगे ना तो वहां पे आपको लगेगा सेम सेम, क्योंकि क्या आपके पास टाइम का कमी होता है ना, तो वहां पे है ना माइंड उतना जल्दी एक्टिव नहीं होता है, तो आप जल्दी जल्दी लिखने की कोशिश करेंगे तो वहां पे जो है ना सीधा उल्टा आप पूरा प्रॉपर तरीके से नहीं देख पाएंगे।
सही।
और जैसे प्लैंक्स एंड टोबोर्ड में, ये जैसे प्लैंक्स है ना प्लेटफॉर्म से बाहर निकला और वैसे कम मिनिमम लेस देन 6 इंची से कम अगर जैसे प्लैंक्स है 6 इंची से कम है तो ये फॉल्ट है, ये छह कम से कम 6 इंच बाहर होना चाहिए। और कहीं पे जैसे ये टोबर्ड है, जैसे यहाँ पे अपराइट लगाया ना उसके बगल में टोबर्ड है ना, ये मिसिंग होगा, या फिर इधर का जो टोबर्ड्स होगा ना वो सिक्योर नहीं होगा, लूज होगा।
सही।
तो यहाँ पे जो है ये चीज प्रॉब्लम होता है।
अबे भाई, अगर ये जो टो बोर्ड है एक साइड से अगर उन्होंने जो है लगाया टो बोर्ड, तब प्लैंक लगाया, तो दूसरी साइड से उसको जाके टच होगा ना, तब कंप्लीट होगा।
टच होगा नहीं होगा, हाँ टच होना चाहिए।
अगर उसमें थोड़ा सा भी गैप आए तो वो।
वहां पे ऐसा फॉल्ट नहीं है। दो चीजें वहां पे टोबोर्ड में फॉल्ट है, टोबोर्ड सिक्योर नहीं किया गया या फिर मिसिंग है।
अगर छोटा है ना तो आप लिख सकते हो टो बोर्ड शॉर्ट। लेकिन अभी टो बोर्ड शॉर्ट शायद मेरे हिसाब से अभी नहीं है करंट में, है ना, टो बोर्ड शॉर्ट नहीं है, मिसिंग है या फिर
सही।
हम्म
सही।
सिक्योर नहीं है। सिक्योर में क्या होगा कि वो सिंगल टो बोर्ड नजर भी आएगा, सिंगल भी नजर आएगा, लेकिन क्या है, जब उसके नट्स को चेक करेंगे, बोल्ट को चेक करेंगे ना, वो बोल्ट है ना पूरा ओपन ही है, मतलब सिर्फ फंसा के छोड़ा हुआ है, बाकी कुछ टाइट नहीं किया होता। ये जब आप फील्ड में जब जा करके इसका फील्डिंग को चेक करेंगे ना, तो वहां पे पता चलेगा कि यार नट कैसे हम लोग पता करते हैं कि यार ये लूज है, ये नट जब कितना टाइट होता है, हर इसका फोल्डिंग में कुछ ना कुछ टाइटिंग होता है, तो कैसे टाइट होता है।
हम्म
सही।
तो यहाँ से हम लोग थोड़ा सा एक अपना रेफरेंस लेते हैं, जहाँ से हमको थोड़ा सा एक आइडिया मिल जाता है, क्योंकि फील्ड में आप जाके देखेंगे ना तो भी तभी आपको समझ में आएगा कि हाँ यार यहाँ पे ये चीजें होनी चाहिए था, ये चीजें नहीं है।